नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। Facts For Prelims. आज हम डिस्कस करेंगे PN Panicker साहब के बारे में। रिसेंटली हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया केरला गए थे। केरला में PN Panicker साहब का एक स्टैचू इन्होंने अनवील किया है। तो आज इस वीडियो में हम PN Panicker साहब के बारे में बेसिक डिटेल जानने की कोशिश करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। PN Panicker साहब का जन्म हुआ था 1909 में एंड देहांत हुए थे 1995 में। इनका पूरा नाम है Puthuvype Narayana Panicker and he is known as the father Kerala. वैसे इन्हें Father Of Reading भी माना जाता है इंडिया में। जून 19 इनकी death anniversary has been observed in Kerala as वायना दिनम। वायना दिनम मतलब इंग्लिश में रीडिंग डे होता है। तो 1996 से केरला में रीडिंग डे ऑब्जर्व करता है इनकी डेथ एनिवर्सरी। 2017 में prime minister of India June 19 को नेशनल रीडिंग डे डिक्लेयर किया था। तो हमारा नेशनल रीडिंग डे कब है? PN Panicker साहब का डेथ एनिवर्सरी के दिन है। And the following month is also observed as national reading month in India. तो बेसिकली जुलाई जो है इंडिया में नेशनल रीडिंग मंथ ऑब्जर्व करते हैं। केरला स्टेट की लिटरेसी को प्रमोट करने में PN Panicker साहब के कॉन्ट्रीब्यूशंस बहुत ही सिग्निफिकेंट है। इन्होंने केरला स्टेट लिटरेसी मिशन को प्रमोट किया था, जिसकी वजह से Kerala state universal literacy achieve कर पाया था। इन्होंने कई सारे लाइब्रेरीज का एस्टेब्लिशमेंट किया which help the citizens to get access to educational material easily. देखिए, कोई भी स्टेट का लिटरेसी अगर आपको प्रमोट करना है, सबसे पहले आपको लोगों को इन्फ्लुएंस करना पड़ेगा अपने काम से, दूसरा आपको स्टडी मटेरियल्स अवेलेबल करवाना पड़ेगा। तो ये काम PN Panicker साहब ने किया था। इन्होंने कई सारे लाइब्रेरीज एस्टैब्लिश किए। This venture of his is known for single handedly transforming the literacy landscape in Kerala. तो PN Panicker साहब के जो कॉन्ट्रीब्यूशंस की वजह से इन्होंने सिंगल हैंडली केरला स्टेट की लिटरेसी रेट को ट्रांसफॉर्म किया। And it is believed that his profession inspired him to push the importance of literacy. देखिए, लिटरेसी की इंपॉर्टेंस कितना है ये समझाने में इनके प्रोफेशन बहुत काम आया। अब दोस्तों PN Panicker the great reformer in education, इनके मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस चेक करते हैं। इन्होंने 1945 में तिरुवितांकूर ग्रंथशाला संघम फॉर्म किए थे, जिसे ट्रावंकूर लाइब्रेरी एसोसिएशन भी बोलते हैं, विथ 47 रूरल लाइब्रेरीज। अब मैं आपको ये तिरुवितांकूर रीजन कौन सा है ये बताऊंगा। देखिए, तिरुवितांकूर एंड ट्रावंकूर दोनों एक ही है। आपको पता ही होगा कि ब्रिटिश राज के टाइम पर ब्रिटिशर्स अपने काफ़ी सारे प्लेसेस का नाम बदले थे क्योंकि इन्हें प्रोनाउंस करने में मुश्किल होता था। फॉर एग्जाम्पल, तिरुवितांकूर को इन्होंने बना दिया था ट्रावंकूर, आलापुरा को बना दिया था आलापी। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स है पूरे इंडिया में। तो केरला के एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ। अब आप ये देखिए, ये 1956 से पहले सदर्न इंडिया का एक मैप है। इसमें आप देख सकते हो येलो कलर में मद्रास स्टेट। तो मद्रास स्टेट के अंदर 1956 से पहले की बात कर रहा हूँ, आज का northern Kerala, western Karnataka, southern Andhra Pradesh, ये सब भी आता था। 1956 में जब लैंग्वेज के हिसाब से स्टेट्स को डिमार्केट किया गया तो मद्रास स्टेट का मलयालम स्पीकिंग एरिया पूरा केरला के पास चला गया, कन्नड़ा स्पीकिंग एरिया कर्नाटका के पास and Telugu speaking area Andhra Pradesh के पास। इतना क्लियर है?
तो 1956 से पहले ये जो ब्राउन कलर में आप एरिया देख सकते हो ये था ट्रावंकुर कोचिन स्टेट, जिसे मलयालम में तिरु कोच्चि स्टेट बोलता था। अब इसमें तिरु स्टैंड्स फॉर तिरुवितांकुर, ये बात आपको क्लियर हो गया होगा। आप देखिए ट्रावंकुर कोचिन स्टेट के जो नॉर्थर्न पार्ट था ये कोचिन स्टेट था, सदर्न पार्ट था ये ट्रावंकुर स्टेट था। तो इन दो स्टेट्स को मिला के बेसिकली ट्रावंकुर कोचिन स्टेट बना था 1956 से पहले। 1956 के बाद क्या हुआ, ये जो मद्रास स्टेट का नॉर्थर्न पार्ट जितने भी मलयालम स्पीकिंग एरिया है ये भी ट्रावंकुर कोचिन स्टेट में जुड़ गया और बन गया केरला स्टेट। क्लियर? तो अब आपको समझ में आया होगा ट्रावंकुर रीजन या फिर तिरुवितांकुर रीजन मतलब कौन सा है। अब हम वापस टॉपिक पर चलते हैं। तो हम तिरुवितांकुर ग्रंथशाला संघम या फिर ट्रावंकुर लाइब्रेरी एसोसिएशन के बारे में बात कर रहे थे। इस ऑर्गेनाइजेशन का स्लोगन था read and grow. Read and grow slogan आप ध्यान दीजिएगा, ये किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है, ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकता है, राइट। तो देखिए 1945 में ये ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हुआ था। 1956 में जब केरला स्टेट फॉर्म हुआ, ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम बदल के केरला ग्रंथशाला संगम कर दिया गया। तो इसके बाद PN Panicker साहब travel to villages of Kerala proclaiming the value of reading. तो रीडिंग का वैल्यू क्या है, लिटरेसी का इंपॉर्टेंस क्या है, ये सब लोगों को बताने के लिए, लोगों को इन्फ्लुएंस करने के लिए PN Panicker साहब केरला के विलेजेस में ट्रैवल किया। और 1975 में ग्रंथशाला संगम के एक्टिविटीज़ की वजह से इनको क्रुप्स्काया अवार्ड मिल गया यूनेस्को से। अब ये क्रुप्स्काया अवार्ड के बारे में भी हम डिटेली डिस्कस करते हैं। देखिए यूनेस्को नडेज्दा के क्रुप्स्काया लिटरेसी प्राइज, इसका पूरा नाम यह है, was named after Russian politician of the Soviet era Nadezhda K Krupskaya. ठीक है, तो एक रशियन पॉलिटिशियन के नाम पर सोवियत यूनियन गवर्नमेंट ये अवार्ड स्पॉन्सर करता था, अवार्ड दिया जाता था यूनेस्को के द्वारा। ठीक है, तो देखिए 1970 से लेकर 1992 तक ये अवार्ड देता था। तो Granthasalai Sangham won the prestigious Krupskaya award from UNESCO in 1975, right. इस तरह की स्टेटमेंट्स भी आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। तो पनिकर साहब इस संघम का जनरल सेक्रेटरी रहे हैं 32 इयर्स के लिए अंटिल 1977 तक। ठीक है, तो 1945 से लेके 1977 तक PN Panicker साहब थे ग्रंथशाला संगम के जनरल सेक्रेटरी। एंड 1977 में इस ग्रंथशाला संघम को स्टेट गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया। तो दोस्तों फाइनली 1977 में जब केरला ग्रंथशाला संघम को स्टेट गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया तो ऑब्वियस सी बात है उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आने लग गया, क्योंकि अब ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आ गया। तो तब पनिकर साहब ने क्या किया, ये केरला ग्रंथशाला संघम छोड़कर Kerala association for non formal education and development form किया, जिसे कैनफर्ड बोलते हैं।
तो Kanfed was instrumental in starting the Kerala State Literacy Mission. देखिए Kerala State Literacy Mission start करने में कानफेड का रोल जो है वो बहुत ही सिग्निफिकेंट था। And it led Kerala to its universal literacy movement. Basically Kerala State Literacy Mission की वजह से Kerala became the first state which achieved universal literacy. ये बात आपको पता है, Kerala is the first state in India to achieve universal literacy. And Panicker took a keen interest in promoting agricultural books corners, the Friendship Village movement, reading programs for families, grants for books and building libraries, and Best Readers Award PN Panicker Foundation. तो ये सब आप PN Panicker से रिलेट कर सकते हो। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा PN Panicker साहब के बारे में, इनके कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में, ट्रावनकोर कोचिन स्टेट के बारे में। आप देखिए कुछ क्वेश्चन है वन लाइनर टाइप का। Who is known as the father of reading? PN Panicker. When is National Reading Day observed? 19 June, इनकी डेथ एनिवर्सरी है। And when was the first National Reading Day observed? That was in 1996. ये सारी इन्फॉर्मेशन आप ध्यान दीजिएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बोला वो भी आप नोट्स में इनकॉर्पोरेट कीजिएगा। लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.